ACCA difficult है या आसान है? क्या आपके मन में भी ये सवाल है? क्या आप भी जानना चाहते हो कि सर ACCA टफ है या आसान है, मैं कर पाऊंगा नहीं पाऊंगा? इफ यस तो इधर आ जाओ। सारे बच्चे जो ये जानना चाहते हैं फटाफट से इधर आओ, हम इस पे ढेर सारी बातें करने वाले हैं। अच्छा बच्चे, सबसे पहले ना मुझे एक बात बताओ, आपने जो भी अब तक किया है, चाहे वो क्लास सेवेंथ हो, एट्थ हो, नाइन्थ हो, टेंथ हो, कुछ इलेवेंथ वाले भी होंगे, कुछ ट्वेल्थ वाले भी होंगे, कुछ ग्रेजुएशन वाले भी होंगे, कुछ मेरे सीए के बच्चे भी होंगे, and so on so forth. आपने आज तक जो भी किया है, कभी आपको लगा है बच्चे कि क्लास एट्थ सर टफ थी, क्लास नाइन्थ टफ थी सर, सर क्लास टेंथ बहुत आसान थी सर, सर क्लास इलेवेंथ का मैथ्स तो पूछो ही मत सर, बहुत डिफिकल्ट था सर, सर क्लास ट्वेल्थ में मुझे ये प्रॉब्लम आती थी सर, सर साइंस मुश्किल है सर, सर मैथ्स मुश्किल है sir, sir BCom honours tough थी सर, बीकॉम आसान है sir, and so on and so forth, sir CA बहुत मुश्किल है sir, and so on so forth. मैं सीए वालों को भूला नहीं हूं। क्या ऐसा लगा है आपको? क्या ऐसा लगता है आपको? हम सबको किसी न किसी शेप एंड फॉर्मेट में किसी न किसी चीज के लिए हमेशा ऐसा लगता है। कुछ बच्चों को मैथ्स टफ लगती है, कुछ को साइंस टफ लगती है, कुछ के लिए एट्थ का मैथ्स मुश्किल था, कुछ के लिए नाइन्थ का मैथ, नाइन्थ का मैथ्स मुश्किल था, कुछ के लिए टेंथ आसान थी, कुछ के लिए इलेवेंथ बहुत मुश्किल थी। मुझे ऐसा लगता है इलेवेंथ की मैथ्स बहुत टफ है, जब मैंने एग्जाम दिया तो मुझे बहुत टफ लगी थी। ऑफकोर्स यू नो कुछ लोगों को लगता होगा नहीं, एंड ऑफकोर्स कुछ लोगों को ट्वेल्थ आसान लगती है, and so on so forth, but ऐसा लगता है, हम सबको लगता है। क्यों लगता है ऐसा? दो कारण है बेटे जो हम सबको कोई चीज आसान लगती है, कोई चीज डिफिकल्ट लगती है। एक, उस चीज में हमारा नॉर्मल नेचुरल इंटरेस्ट कितना है। कुछ बच्चों को साइंस आसान लगती है, केमिस्ट्री आसान लगती है, फिजिक्स आसान लगती है, बिकॉज उनका नेचुरली रुझान या इंटरेस्ट उस तरफ होता है, और मेरा नहीं था तो मुझे <laughs> साइंस बहुत टफ लगती है। बट कुछ बच्चों को जिन्हें आसान लगती है या जिन्हें जिनका रुझान होता है उन्हें आसान लगती है। एक तो कारण होता है बच्चे आपका इंटरेस्ट और आपका रुझान उस तरफ होना। दूसरा एक कारण होता है बच्चे जो मुझे लगा है कि यू नो एज एन मुझे हमेशा से लगा कि वो इंपॉर्टेंट है, वो ये कि आपका उस डायरेक्शन में मेहनत करना। फॉर एग्जाम्पल, कई बार ऐसा होता है हमारा इंटरेस्ट नहीं होता है तो हम उतनी अच्छी मेहनत नहीं करते हैं या उतने अच्छा एफर्ट नहीं डाल पाते हैं, बिकॉज हमारा इंटरेस्ट नहीं है, नेचुरल मेरे में नहीं आता है। नेचुरली अगर आप मेरे से बात करेंगे साइंस पढ़ ले तो मेरे अंदर से आता नहीं है वो, तो मैं उतना मेहनत भी नहीं कर पाता हूं, तो उस वजह से मेरे उतने मार्क्स भी नहीं आते हैं। तो किसी चीज का टफ या आसान होना मुझे लगता है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जिस चीज पर निर्भर करता है वो है आपका इंटरेस्ट और आपकी मेहनत। मेहनत ऑफ कोर्स कहीं ना कहीं समवॉट डिपेंडेंट होती है आपके इंटरेस्ट पे। तो मैं इससे पहले ये बोलूं कि ACCA टफ है या आसान है, मैं एक चीज ये जरूर बोलूंगा कि क्या आपका इंटरेस्ट है बच्चे फाइनेंस में काम करने का, फाइनेंस में जाने का, फाइनेंस को समझने का, फाइनेंस को अपने अंदर एब्जॉर्ब करने का? क्या आपका इंटरेस्ट है? अगर आपका इंटरेस्ट है तो चाहे वो बच्चे सीए हो चाहे वो ACCA हो, सब आसान होने वाली है। बिकॉज आपका इंटरेस्ट है तो आप मेहनत भी करोगे, और आप मेहनत करोगे तो आप पास जरूर होगे, कुछ भी टफ नहीं होने वाला है। बट अगर मैं करिकुलम की बात करूं, सर आपने बहुत ज्ञान दे दिया सर, जेनरिक बात कर दी सर, सर ये बताओ करिकुलम स्टैंड पॉइंट से ACCA टफ है या आसान है सर? सर जो हमें पढ़ना होता है वो चीजें टफ हैं या आसान है, वो डिफिकल्टी लेवल कैसा है and so on so forth, sir उस बारे में बताओ सर। सर आपने जेनरिक ज्ञान देना शुरू कर दिया। नहीं बेटे, मैंने स्टार्ट इसलिए यहां से किया बिकॉज ये चीज जाननी बहुत जरूरी है उन बच्चों के लिए जिनका इंटरेस्ट फाइनेंस साइड पे नहीं है और वो फाइनेंस साइड का कोर्स ले रहे हैं। अगर ऐसा है बच्चे तो नहीं, ये आपका कप ऑफ टी नहीं है, आपने इसको नहीं करना है। पर अगर फाइनेंस में इंटरेस्ट है तो आ जाओ फटाफट, फटाफट से शुरू करते हैं ACCA। अब आते हैं हम करिकुलम पे कि सर ACCA एक professional Course है सर, सर करिकुलम कैसा है सर, डिफिकल्टी लेवल कैसा है सर, सर सीए से कंपेयर करूं तो कैसा होगा सर, सर कंपैरिजन में ये कहां आता है सर। ये बहुत सारे सवाल आते हैं हमारे पास, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं। तो इसका सवाल बच्चे एक और एक आंसर से कंप्लीट हो जाता है। इस सवाल का आंसर वो ये है कि बच्चे ACCA एक professional Course है, जैसे कि चार्टर्ड अकाउंटेंसी है। अगर बच्चे professional Course होगा, कोई भी professional Course होगा, तो वो बच्चे आसान नहीं होगा। ये बात तय कर लेना, अपने मन में क्लियर कर लेना और बिल्कुल गांठ बांध लेना कि कोई भी professional Course बच्चे आसान नहीं होने वाला है, चाहे वो ACCA हो, चाहे वो सीए हो, चाहे वो सीएमए हो, चाहे वो सीपीए हो, कोई भी हो, professional Course होगा तो वो आसान नहीं होगा। तो ACCA का नेट नेट आंसर ये है, ये आसान नहीं है। बट इसके साथ मैं एक बात और बोल देता हूं बच्चे कि इसको वाइल ये कोर्स कठिन है, वाइल ACCA कठिन है, बट इसको पास करना आसान है। सर ये क्या बोल रहे हो सर, इधर कह रहे हो वो कठिन है, इधर कह रहे हो उसको पास करना आसान है। सर एक तरफ बोलो सर, मैं एक ही तरफ बोल रहा हूं बेटे, ये कोर्स कठिन जरूर है बट इसको पास करना आसान है, जस्ट बिकॉज ये आपको पास होने की फ्लेक्सिबिलिटी देता है बेटे। क्या मतलब सर, थोड़ा खुल के बोलो सर। आ रहा हूं बेटे, आ रहा हूं, खुल के ही बोलूंगा। ये कोर्स कठिन है बिकॉज ऑफ कोर्स इसके अंदर आपको प्रोफेशनली क्वालिफाइड होने के लिए बहुत सारी बातें जाननी होती हैं और उनका लेवल एक professional लेवल कोर्स के इक्विवेलेंट रखा गया है, तो टफनेस तो है। बट क्योंकि ACCA आपको फ्लेक्सिबिलिटी देता है एक एग्जाम को एक बार में देने की, आपको बच्चे चार एग्जाम नहीं देने, तीन एग्जाम नहीं देने, कोई ग्रुप सिस्टम नहीं है, तो आपके पास एक फ्लेक्सिबिलिटी है कि जो सीए करते हुए बच्चे छह महीने में ऑफ कोर्स चार पेपर की तैयारी करते हैं, वहां, वहां पे आप तीन या छह महीने में एक पेपर की तैयारी करोगे। तो जो एफर्ट बच्चे आप चार एग्जाम पे डाल रहे थे, अगर वो एक एग्जाम पे डालोगे तो आपके पास होने की पॉसिबिलिटी इंक्रीज नहीं हो जाएगी।
बिल्कुल हो जाएगी। इसी वजह से बच्चे कोर्स के कठिन होने के बावजूद यहाँ रिजल्ट अच्छा आ जाता है और बच्चा जल्दी क्लियर कर जाता है। हमारे बहुत सारे सीए बच्चे हैं जिन्होंने सीए शुरू करी, बस किसी भी कारणवश वो सीए को कंप्लीट नहीं कर पा रहे या नहीं क्लियर कर पाए, और over a period of time उन्हें रियलाइज हुआ कि मैं और क्या कर सकता हूं, तो उन्हें एक ACCA एक अच्छा एक ऑप्शन दिखाई दिया, उन्होंने ACCA को ऑप्ट किया और ACCA को फटाफट क्लियर कर लिया विद इन ए ईयर और टू ईयर टाइम। क्यों? उन्होंने एक एक करके एग्जाम दिए, और क्योंकि इसका एक कंटेंट सीए से काफ़ी मिलता जुलता है जो आपने सीए में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है या ग्रेजुएशन में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, तो आपके पास होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है। इंपॉर्टेंट ये है बच्चे, आपका इंटरेस्ट होना चाहिए, आप मेहनत से पीछे ना हटो और एक एक करके एग्जाम दो। Sky is the limit. मैंने बहुत सारी Success stories भी सुनी हैं बच्चों से, समझी हैं बच्चों से, जिसमें हमने बहुत सारे वीडियो भी बनाए हैं। मैंने हाल ही में एक वीडियो बनाया जहां बच्चे ने एक सीए का फाइनल काफ़ी बार देने के बाद उसको ये रियलाइज़ हुआ कि नहीं, मुझे कुछ और करना चाहिए। उसने अपनी ACCA शुरू करी और विद इन ए ईयर कंप्लीट भी कर ली। मैं इस इंटरव्यू का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, एक बार वो इंटरव्यू सुनो, उस बच्चे से सुनो कि उसकी Success story क्या रही है। Answer would certainly certainly be there with you. तो net net to end I would say बच्चे, ACCA कठिन है या आसान है? आंसर इज सर ACCA कठिन होगा, बट हम इसको आसानी से अचीव कर लेंगे अगर हमारा इंटरेस्ट फाइनेंस में है, अगर हमारे में रिगर है मेहनत करने की, और ऑफ कोर्स क्योंकि ACCA हमें फ्लेक्सिबिलिटी देता है और हम एक एक करके एग्जाम दे सकते हैं, तो सर हमारे लिए कुछ भी Difficult नहीं है। और FinTram तो आपके पास है ही, आपको कंटेंट भी मिलेगा जो आपको चाहिए। Of course to excel in the exam you would also get the best quality video lectures, you would also get the revision boot camp and also the mock exam to really know where you stand. अगर आपके पास हिम्मत है, आपका रुझान है, आपका इंटरेस्ट है, आप मेहनत कर सकते हो, टाइम लगा सकते हो, एंड ऑफ कोर्स क्योंकि ये फ्लेक्सिबिलिटी देता है कि आपको ग्रुप में देने की जरूरत नहीं है, एक एक एग्जाम क्लियर करके आगे बढ़ सकते हो और FinTram आपके साथ है, then sky is the limit. Important ये है बच्चे कि आपका इंटरेस्ट और आपकी मेहनत आपको कहीं भी लेके जा सकती है, चाहे वो ACCA हो या कोई भी professional Course हो, और हम तो आपके साथ हैं ही।
To end, ACCA कठिन जरूर है, but with FinTram, with your effort, with your interest, it is certainly achievable. ये बहुत आसान हो जाता है, आपकी जर्नी बहुत आसान हो जाती है। अगर कोई और भी कंफ्यूजन है, कोई और भी डाउट है ACCA से रिलेटेड, तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखो, we'll be happy to pick it up. That is what I wanted to cover in this session. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो do press the like button and share it with all of your friends. I'll see you again in the next one. Till then, this is Pankaj Dhingra signing off.